नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे रेवाड़ी की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि विधवा से छेड़छाड़ का मामला दर्ज। कोसली थाना पुलिस ने एक विधवा महिला की शिकायत पर उसी के गांव के युवक पर एक आरोप लगाते हुए पूरी घटना को बताया। देखिए, पुलिस में शिकायत देते हुए महिला ने क्या बताया, महिला ने यह बताया कि उसी के गांव का एक व्यक्ति है जो कि उसके साथ छेड़छाड़ करता है और अश्लील हरकतें करता है। आपको बता देता हूँ कि वो जो महिला है वो विधवा है, उनके पति नहीं है। और इसके बाद 112 नंबर पर फ़ोन कर गांव के एक युवक पर जो ये पूरी घटना आपको बताइए, पूरी 112 नंबर पर कॉल कर कर उस व्यक्ति की पुलिस से शिकायत की। इसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंच के मामला दर्ज कर लिया है। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर कि Dharuhera में जाम से लोग परेशान। देखिए, विभाग को भी इस चीज़ के लिए काफ़ी सतर्क रहना पड़ेगा क्योंकि रेवाड़ी के बाद अब Dharuhera में भी स्थिति यही बनी हुई कि जाम बहुत ज़्यादा लग रहा है। आपको बताता हूँ कि अब जाम वहाँ पर बिल्कुल आम हो चुका है, मतलब रोज़ाना जाम की स्थिति देखी जा रही है Dharuhera के अंदर। रेवाड़ी के अंदर भी हम कह सकते हैं कि काफ़ी जगह जाम की स्थिति रोज़ाना बन रही है, इसलिए विभाग को कुछ ना कुछ सख्त कदम इसके लिए उठाने चाहिए। इसके बाद तीसरी बड़ी खबर कि पिकअप ने कार को मारी टक्कर। देखिए, बाईपास पर धर्मकांटे के सामने पिकअप ने एक गाड़ी को टक्कर मार दी जो कि होंडा सिटी गाड़ी थी। और आपको बताया था कि जो होंडा सिटी में सवार था व्यक्ति वो रेवाड़ी का ही था और वो घायल हो गया। इसके बाद चालक, जो पिकअप का चालक था, वो मौके पर ही पिकअप को छोड़कर वहाँ से फरार हो गया। इसके बाद घायल को अस्पताल में भर्ती कराया गया। पुलिस को पूरी शिकायत दी गई, पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। इसके बाद आज की आखिरी खबर कि देखिए, आपको बता देता हूँ कि Bawal के अंदर रेवाड़ी रोड पर एक बच्चा खड़ा था अपने पेरेंट्स के साथ और देखिए वो सिर्फ खड़ा था एक जगह और आपको बता देता हूँ कि वहाँ पर एक बाइक आई और उसने उसे टक्कर मार दी। देखिए, आपको मैं बताता हूँ कि कोई चल रहा हो या कोई व्हीकल पे चल रहा हो तो अगर टक्कर हो जाए तो हम कह सकते हैं एक्सीडेंट है, लेकिन वो बच्चा सिर्फ खड़ा था, उसके बाइक वाले ने टक्कर मार दी। इसके बाद हालांकि कुछ ये भी खबर आ रही थी कि उस बच्चे का पैर जो आगे पहिया होता है उनमें फंस गया था, लेकिन इस बात की अभी तक पूरी तरह पुष्टि नहीं हो चुकी। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि जो बच्चे हैं उसको बाइक वाले ने टक्कर मारी। तो देख सकते हैं आप कितना बुरा हाल है रेवाड़ी का। रेवाड़ी की जितनी भी बड़ी खबरें हैं जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना सुबह 8 बजे और रात को 8 बजे आपको रेवाड़ी की बड़ी खबरें मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।